नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। आज इस वीडियो में जानेंगे कि Pregnancy me गोलगप्पा खाना चाहिए या नहीं। अगर खाना चाहिए तो कब और कितना खाना चाहिए, इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में। तो यह वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। दोस्तों, Pregnancy में गर्भवती महिला को बाज़ार में मिलने वाले गोलगप्पे बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि आप खुद नोटिस किए होंगे कि उसे बनाने के लिए कैसे हाथों का इस्तेमाल किया जा रहा है, कौन से मसालों का इस्तेमाल किया जा रहा है। आपने ये भी देखा होगा कि कई जगह ठेला पर बिकने वाले गोलगप्पे के ऊपर मक्खी बैठते हैं। ऐसे में अगर pregnant महिला बाज़ार की गोलगप्पे खाती है तो इससे उसकी तबीयत खराब हो सकती है। अगर घर में बनाकर खाती है तो कोई दिक्कत नहीं है। ध्यान रहे कि ज़्यादा मसालेदार और ज़्यादा खट्टा ना हो और इसका सेवन तीन महीने के बाद ही करना चाहिए। शुरुआती महीनों में अगर गोलगप्पे खाएंगे तो मिसकैरेज होने की समस्या हो सकता है। Pregnancy में गोलगप्पा कम मात्रा में खाएं, दो या चार से ज़्यादा कभी न खाएं। दोस्तों, अधिक मात्रा में और ज़्यादा खट्टा वाले गोलगप्पे खाते हैं तो शिशु को संक्रमण हो सकता है और गर्भवती महिला को एसिडिटी का प्रॉब्लम हो सकता है और पेट संबंधित कई तरह की प्रॉब्लम हो सकता है। I hope कि यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल कर लीजिए। दोस्त व सहेलियों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।